Hello friends, welcome to my channel learning titles. So guys, आज मैं आपको मैथ्स का एक चैप्टर रेशनल नंबर उसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। उसके बाद मैं आपको एक उसका सम सॉल्व करके दिखाऊंगा ताकि आप अच्छे से समझ जाएं। तो गाइस बिना कुछ देरी किए चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है कि रेशनल नंबर होते क्या हैं। दोस्तों मान लीजिए एक नंबर है, दो नंबर है जो एक्सप्रेस किए गए हैं पी क्यू फॉर्म में, पी अपॉन क्यू, जिसका पी एंड क्यू दोनों इंटीजर्स हों और क्यू ज़ीरो ना हो, दोस्तों वो होता है रेशनल नंबर। ये है हमारी रेशनल नंबर की डेफिनेशन। अब आगे बढ़ते हैं। दोस्तों एक बात और, इस रेशनल नंबर में जो हमारा p यानी ऊपर का जो नंबर होता है उसे हम न्यूमरेटर बोलते हैं, और q जो ज़ीरो के इक्वल नहीं होता, ज़ीरो नहीं होता, वो उसे हम डेनोमिनेटर बोलते हैं। तो आइए दोस्तों अब हम एक इसका सम सॉल्व करके देखेंगे कि आखिर वो कैसे होता है।
मान लीजिए ये है हमारा question two upon seven and three upon seven. तो दोस्तों सबसे पहले हमें करना क्या है, हमें ये देखना है कि हमारा डेनोमिनेटर क्या सेम है। अगर ये सेम है तब तो ये बहुत ही सिंपल तरीका है जानने का। देखिए ये सेम है तो आप स्टार्ट कीजिए ऐसे, यहाँ लिख दीजिए टू, हमें ऐड करना है, प्लस लिख दीजिए, थ्री लिख दीजिए, ठीक है। यहाँ थ्री है, यहाँ टू, यहाँ थ्री। अब उसके नीचे आप लिख दीजिए, ऐसे पूरा लाइन खींचिए। ये डेनोमिनेटर हमारा सेम है इसलिए हमने यहाँ सिर्फ एक सेवन लिया। दोस्तों ये रूल है। अब हम क्या करेंगे, टू प्लस थ्री कितना होता है, फाइव, तो हमने यहाँ पे फाइव लिखा, अपॉन में सेवन है, यहाँ पे हमने सेवन लिख दिया। दोस्तों ये हो गया हमारा आंसर।
दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो so like, subscribe, comment and share. Thank you.